नमस्कार दोस्तों इंडिया बोलिगा नीव चैनल में आप सभी का स्वागत है जौनपुर के मुग्डाबाद शापुर में सोरह अप्रेल को सतहरिया अध्योगिक छेत में इस्थित दादा धाबे पर सुक्रवार को रात तीन वाहनों पर सवार पहुचे आधा दर्जन बदमासों ने धाबा मालिक से मार पित किया वह जम कर तोड़ फोर के साथ कई राउन गोलियां भी चलाई गोली लगने से धाबा पर काम करने वाले 18 वर्सी रमेश वा उसका भतिजा 16 वर्सी मोनू निवासी चकरा नंदा उत्थाना फुल पुट्रेयाग राज 19 वर्सी रमेश निवासी सुवन सा प्रताबगर का रहने वाला घायल हो गया आरूप है कि बदमासों ने बीज बचाव कर रहे धाबा संचालक अनुपन सिंग को लोही की डाड से मार दिया जिसी से उनका हांत तूट गया सभी घायलों को प्रात्मिक स्वासकेंद ले जाया गया जहां से प्रात्मिक उप्चार के बाद जिलाची हिस्स्याले रेफर कर दिया गया मौके पर पहुँची पुलिस ने ढाबा संचालक से पूछताच के बाद हमलावरों को घिराफ्तार करने की घेराबंदी की दो लोगों को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है हमलावर फतन पुर प्रताबगर के निवाती बताए जा रहे हैं घटना का कारर पुराने रंजिस बताए जा रही है घटना के बाद सक्रीव हुई पुलिस आरोपितों की तालास में जुट गई है वहीं घायलों की हालत खत्रे से बाहर बताए जा रही है इसी संदर्भ में पूछे जाने पर थाना ध्यच सदानेंदराय ने बताया कि गोली चलने वा लूर पाट की घटना मनगढंद कहानी है दो माँ पहले धाबा संचाला की अवं कामगारों ने फतन पुर प्रताबगर निवासी एक लड़के को मारा पिटा था बदला लेने के उज्जेसी से उन लोगों ने धाबे पर पहुँच कर मार पिट किया घटना पूरा दिरंजिस कारण हुई है